हेलो दोस्तों, आज हम रोटी की बहुत ही चटपटी सी चाट बनाएँगे। तो ये मैंने रात की दो बची हुई रोटी ले ली है तो आप चाहो तो ताज़ी रोटी से भी इसे बना सकते हैं। तो कई बार होता है कि हम जब रोटी बनाते हैं तो एक दो रोटी हमेशा बच जाती है तो फिर समझ में नहीं आता कि इसको किस तरीके से खाएँ। तो बस इस तरीके से चटपटी सी चाट बनाओ, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए मैंने थोड़े बहुत इसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए हैं। आप चाहो तो छोटे बड़े चाहे जैसे भी इसके टुकड़े कर सकते हैं। अब चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये मैंने तेल ले लिया है। तेल आप जिसमें फ्राई करते हो वो तेल ले लें आप, और पहले तेल को थोड़ा सा गर्म कर लेना है। उसके बाद गैस की जो फ्लेम है उसको बिल्कुल लो कर देंगे और फिर धीमी आंच पर इसको हम बहुत ही क्रंची होने तक इसे फ्राई करेंगे। तो ये जो रोटी है ना, फ्राई होने के बाद बहुत ही करारी और क्रंची हो जाती है, जैसे पापड़ी होती है ना, बिल्कुल उसी फॉर्म में हो जाती है। तो ये देखिए इसका कलर भी बहुत अच्छा सा गोल्डन हो गया है। बस गोल्डन कलर होने तक ही हमें इसे फ्राई करना है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। तो इसी तरीके से और भी जो बची हुई रोटियां थी ना, उसको मैं इस तरीके से फ्राई कर दूंगी। तो ये देखिए ये भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगी। बहुत क्रंची होने तक हमें इसे फ्राई करना है। तो बहुत अच्छे से इसका भी कलर आ गया है, इसको भी हम प्लेट में निकाल देंगे। तो अब देखिए रोटियां सारी ठंडी हो गई थी फ्राई होने के बाद। उसके बाद बहुत ही ज़्यादा क्रंची भी हो गई थी, तो उसको मैंने छोटे छोटे थोड़े टुकड़े कर दिए हैं, जैसे पापड़ी को हम क्रंच करते हैं ना। तो ये देखिए दोस्तों, आपको आवाज़ से पता चल गया होगा कि कितने क्रंची ये बने हैं। तो जब ये रोटी ठंडी हो जाएगी उसके बाद हम इसके छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे, जैसे पापड़ी के करते हैं ना उस तरीके से। अब हम इसमें डालेंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। चटनी डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दही। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया था। इसके बाद इसमें हरी चटनी डाल देंगे, पुदीने और धनिया की चटनी इसमें डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से ये प्याज के टुकड़े। अगर आप प्याज नहीं खाते स्किप कर दें। थोड़े से मैंने हरी मिर्च भी डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे आलू की सेव, जिससे कि इसमें क्रंची बनाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए अब एक बार तो हमने सारी चीज़ें डाल दी हैं। अब हम इसमें और भी चटनी डालेंगे। तो आप इसे घर पर बना रहे हैं तो चाहे जितना भर के डालिए, बहुत ही चटपटा सा बनाकर आप इसे खा सकते हैं। तो सारी चीज़ें घर की बनी है तो कोई टेंशन नहीं, आप इसमें भर भर के डालिए और बहुत ही अच्छे से इसे, ये देखिए अब इसमें डाल देंगे थोड़े से धनिए के पत्ते और थोड़ा सा ये अनार के दाने डाल देंगे। तो आपके पास जो सामान हो आप वही डालकर इसे बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो ये देखिए हमारी रोटी की चाट बनकर अच्छे से रेडी हो गई है। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। आप ये जिसको भी खिलाओगे ना कोई भी पता नहीं लगा पाएगा कि आपने इसे रोटी से बनाया है। बिल्कुल जैसे पापड़ी होती है ना, पापड़ी चाट होती है, बिल्कुल वैसा ही इसका टेस्ट होता है, क्योंकि ये फ्राई होने के बाद बहुत ही क्रंची हो जाती है। तो इसमें हमने चटनी डाली है सारी, मतलब जो टिक्की में डालते हैं ना हम सामान सारा डाला है, तो इसको खाने के बाद टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए बहुत ही देखने में भी बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी होती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट्स करके बताना कि आपको ये रोटी की चाट कैसी लगी।
तो ये देखिए, मैं आपको इसका, ये देखिए टेक्सचर दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छी सी बनकर ये रेडी हुई है। तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि ऐसी ही और भी अच्छी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।